Dear friends, myself Dr. Mahesh Indra, Assistant Professor, PG Department of Swasthavritta and Yoga, Doctor Sarvepalli Radhakrishnan, Rajasthan Ayurveda University, Jodhpur. आज की इस video क्लास में अपन बात करने वाले हैं Fasting Therapy के बारे में या उपवास चिकित्सा के बारे में। तो जो विषय बिंदु रहेंगे जिन पर आज अपन चर्चा करेंगे वो हैं फास्टिंग का अर्थ, फास्टिंग का सामान्य परिचय, फास्टिंग को कैसे किस तरह विभाजित किया गया है, फास्टिंग का उद्देश्य क्या है और फास्टिंग के दौरान किस तरह के साइंस आपको देखने को मिलते हैं और फास्टिंग को आप किस तरह से ब्रेक करते हैं, यानी सामान्य भोजन पे, सामान्य लाइफ पे आप कैसे आते हैं और फास्टिंग का प्रभाव क्या है और किन में फास्टिंग कराना चाहिए और किन रोगों में फास्टिंग का या मनुष्यों में फास्टिंग का निषेध बताया गया है। तो इन सब चीज़ों पर आज अपन चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहला है मीनिंग, फास्टिंग का जो अर्थ है, in English the word fasting is derived from fasten means to fast, observe, be strict. In Sanskrit में अपन बात करें तो उपवासा मीन्स नियर टू गॉड, उपवसति इति उपवास है, अर्थात ईश्वर के नज़दीक रहना ही उपवास कहलाता है। Introduction, fasting is complete voluntary abstinence from taking any kind of food for definite time in order to give rest to digestive system. आपके जो पाचन तंत्र है उसको रेस्ट देने के क्रम में आपके द्वारा केवल जल का या भोजन का या दोनों का ही एक निश्चित समय पर त्याग कर देना फास्टिंग या उपवास कहलाता है। During fasting body eliminates these toxins and morbid matter with a greater speed. Fasting के दौरान विभिन्न प्रकार के जो टॉक्सिन्स हैं वो शरीर के द्वारा बाहर निकाले जाते हैं। It is the cheapest mode of treatment in nature cure. प्रकृति चिकित्सा का, प्राकृतिक चिकित्सा का ये बिल्कुल चीपेस्ट मोड है ट्रीटमेंट का। क्लासिफिकेशंस की बात करें, फास्टिंग को किस तरह विभाजित किया गया है, तो इसमें अपन बात करेंगे तो सबसे पहला जो विभाजन किया गया है अकॉर्डिंग टू ड्यूरेशन। दूसरा विभाजन किया गया है depending upon the purpose of fasting, आपका फास्टिंग करने का उद्देश्य क्या है। Depending upon the method of fasting, आप जो फास्टिंग कर रहे हैं उसका क्या तरीका आपने अपनाया है। डिपेंडिंग ऑन कंडीशन, और फास्टिंग जो करने वाला है उसकी कंडीशन के आधार पर भी अपन ने इसको फास्टिंग को विभाजित किया है। तो सबसे पहला अपन बात करते हैं अकॉर्डिंग टू ड्यूरेशन, यानी फास्टिंग का जो ड्यूरेशन का है उसके आधार पर अपन ने तीन डिवाइड किया है, तीन जगह डिवाइड किया है इसको, short duration, intermittent and long duration. Short duration की बात करें तो एक से तीन दिन का अगर आप फास्टिंग लेते हैं तो वो शॉर्ट ड्यूरेशन के अंतर्गत आता है। यदि तीन से सात दिन के अंतर्गत लेते हैं तो वो इंटरमिटेंट के अंतर्गत आता है, और अगर सात दिन से अधिक का अगर आप फास्टिंग लेते हैं तो वो लॉन्ग ड्यूरेशन फास्टिंग कहलाता है। इस तरह ड्यूरेशन के आधार पर अपन ने तीन भागों में शॉर्ट, इंटरमिटेंट एंड लॉन्ग के आधार पर अपन ने डिवाइड किया है। Then depending upon the purpose of fasting, आप जो फास्टिंग कर रहे हैं उसका उद्देश्य क्या है, इसको लेकर अपन ने तीन पुनः तीन में डिवाइड किया है। पॉलिटिकल पर्पज, आप किसी सरकारी तंत्र या प्राइवेट तंत्र या किसी अन्य आपका पॉलिटिकल राजनीतिक उद्देश्य को लेकर अगर आप फास्टिंग करते हैं तो वो पॉलिटिकल पर्पज फास्टिंग कहलाता है। यदि आप किसी धर्म में आस्था की वजह से आप फास्टिंग करते हैं तो वो रिलीजियस पर्पज की वजह से, या आप का कोई चिकित्सकीय समन के लिए आप फास्टिंग रख रहे हैं वो थेरेपेटिक पर्पज़ के लिए फास्टिंग कहलाता है। इसी प्रकार अपन बात करें depending upon the method of fasting, तो सबसे पहला जो फास्टिंग है वो है ड्राई फास्टिंग। ड्राई फास्टिंग में आप पानी का सेवन भी नहीं करते हैं, विदाउट वाटर आप फास्टिंग लेते हैं तो वो ड्राई फास्टिंग कहलाता है। वाटर फास्टिंग विभिन्न प्रकार की डिजीज़ हैं उनमें केवल पानी का प्रयोग अपन फास्टिंग में कराते हैं तो वो वाटर फास्टिंग कहलाता है। जूस फास्टिंग, जूस फास्टिंग भी विभिन्न प्रकार के रोगों में अपन करवाते हैं। एसिडिक जूस फास्टिंग होता है और एक एल्कलाइन जूस फास्टिंग होता है। एसिडिक जो जूस फास्टिंग होता है वो ओबेसिटी एंड रेस्पिरेटरी डिजीज़ जो है उनमें अपन करवाते हैं, और जो एल्कलाइन है वो किडनी डिसऑर्डर और डायबिटीज़ रोगियों में अपन करवाते हैं। एक है नेक्स्ट है जो वो फ्रूट फास्टिंग कहलाता है, जो अपने वीक पर्सन है, जो कमज़ोर जिनकी बल शक्ति है उनको अपन फ्रूट जूस फ्रूट फास्टिंग करवाते हैं। और नेक्स्ट जो है वो है मोनोडाइट फास्टिंग। यदि आप अपने भोजन में केवल एक ही प्रकार के आहार का सेवन करते हैं तो वो मोनोडाइट फास्टिंग कहलाता है। डिपेंडिंग ऑन कंडीशन, जो फास्टिंग करने वाला मनुष्य है उसके आधार पर अपन ने डिवाइड किया है। फास्टिंग इन हेल्थी, अगर अपन स्वस्थ मनुष्य में करवाते हैं या स्वस्थ मनुष्य करता है तो वो फास्टिंग इन हेल्थी के अंतर्गत आता है, या फास्टिंग इन एक्यूट इल और फास्टिंग इन क्रॉनिकली इल। यदि एक्यूट डिजीज़ में अपन करवाते हैं या फिर अपन क्रॉनिक डिजीज़ में करवाते हैं तो इसके आधार पर भी अपन ने विभाजन किया है। पर्पज ऑफ फास्टिंग, फास्टिंग करने का उद्देश्य क्या है? To eliminate the accumulated waste product. सबसे पहला उद्देश्य है कि इस बॉडी में जो वेस्ट प्रोडक्ट इकट्ठे हो रखे हैं उनका शरीर से बाहर निष्कासन। रीगेन दी वाइटल एनर्जी, आपका जो जीवनीय ऊर्जा है उसको आ, उसको प्राप्त करना, उसको रीगेन करना। Giving the body alimentary system a rest, body को एक रेस्ट देने के लिए मुख्य रूप से अपन बात करें तो एलिमेंट्री सिस्टम को। Kind of relaxation for the body and mind also, body को रिलैक्स करने के लिए मुख्य रूप से अपन बात करें तो माइंड को रिलैक्स इससे होता है। Along with religious faith also a healer for soul, आपका रिलीजियस फेथ आपका है, आपका धर्म में आपका विश्वास है, तो उसको लेकर के भी फास्टिंग किया जाता है और हीलर सोल इससे होता है। Builds healthy lymph and blood, आपका लिम्फ है और ब्लड है, इसका नया निर्माण इसके द्वारा होता है। Regeneration of body and longevity, body को रीजनरेस रीजनरेट करने के लिए और लॉन्गेविटी के लिए। Sign of elimination during fasting, आपको फास्टिंग के दौरान क्या क्या साइन देखने को मिलेंगे तो उसके बारे में बताया गया है। Formation of gas, cotton mouth appearance, bad foul breath, coated tongue, elevated body temperature, headache हो सकता है, फटीग हो सकता है, डिजीनेस हो सकता है, इरिटेशन हो सकता है, लाइटनेस, ये सब साइंस आपको फास्टिंग के दौरान देखने को मिलेंगे। Method of breaking the fast, आपको uh, इसका जो फास्ट आपने किया है इसको आप सामान्य भोजन पर कैसे लेके आएंगे, तो सीधा फास्ट को ब्रेक करते ही आपको सामान्य भोजन पर आपकी रूटीन डाइट पे नहीं आना है। सबसे पहले आपको small quantity of light food, आपको बहुत ही कम मात्रा में लाइट फूड का सेवन करना है। जैसे फ्रूट जूस हो सकता है, कोकोनट वाटर आप यूज़ कर सकते हैं, वेजिटेबल्स के सूप आपको यूज़ कर सकते हैं, ताकि आपकी जो अग्नियाँ है जो कम हो गई थी, मंदाग्नि की स्थिति थी, वो धीरे धीरे वापस नॉर्मल में आ जाए। देन डाइजेस्टिव पावर जब थोड़ा इंक्रीज हो जाए तो उसके बाद में heavy food in light quantity, तो आपको उसके बाद में थोड़ा सा भारी भोजन आप ले सकते हैं, लेकिन उसकी क्वांटिटी आपको बिल्कुल कम रखनी है। देन आप इसके बाद में कुछ समय तक ये रखने के बाद में, रूटीन रखने के बाद में आपको आपका जो मुख्य भोजन है positive food in required quantity, तो उसके बाद में आपको अपने पॉजिटिव फूड पर जो आपकी इच्छा हो, जिन्हें आपको रिक्वायरमेंट हो, उस पर आ जाना है। Then effect of fasting, fasting का प्रभाव जो है, fasting for fresh and active feeling, जो हेल्थी मनुष्य जो फास्टिंग करते हैं वो फ्रेश एंड एक्टिव फीलिंग के लिए उनका प्रभाव होता है, इसलिए वो करते हैं। और fasting in acute disease, fasting in chronic disease, दो प्रकार से बताया गया है कि fasting in acute disease and fasting in chronic disease. Acute disease में भी रोगों के संबंध में अपन फास्टिंग करवाते हैं और बहुत सारी क्रोनिक डिजीज़ हैं जिनमें भी अपन फास्टिंग करवाते हैं। इंडिकेशंस, किन में अपन को फास्टिंग करवाना चाहिए, तो डाइजेस्टिव जो डिसऑर्डर है, कॉन्स्टिपेशन है, इनडाइजेशन है, गैस प्रॉब्लम है, अन्य जो डाइजेस्टिव डिसऑर्डर हैं उनमें भी अपन बहुत सारे डिसऑर्डर हैं उनमें अपन फास्टिंग करवाते हैं। स्किन डिजीजेज हैं, eczema etcetera, various nervous disorder, stress, anxiety, low concentration, mental illness, इन सब में भी अपन क्या करवाते हैं, फास्टिंग का उपयोग करवाते हैं। ब्रोंकियल अस्थमा, ओबेसिटी में और सम गायनेकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हैं जिनमें भी अपन इसमें फास्टिंग का प्रयोग करवाते हैं।
Then contraindication contraindication की बात करें अपन तो fasting should not be used in every illness. Fasting का प्रयोग अपन सभी रोगों में नहीं कर सकते, सभी रोगों की चिकित्सा है वो फास्टिंग नहीं है। Long fast will be harmful for human, और अत्यधिक लंबे समय तक आप फास्टिंग करते हैं तो वो आपके लिए हार्मफुल होता है। प्रेग्नेंट वुमेन है उसको आप फास्टिंग नहीं करवाओगे। डायबिटीज़ के रोगी हैं उनमें भी अपन फास्टिंग नहीं करवाते हैं। एडवांस स्टेज ऑफ टीबी, इस तरह बहुत सारे रोग हैं, ये अपन को चिकित्सक की सलाह के बाद निर्धारण करके ही उनमें फास्टिंग का प्रयोग करवाना चाहिए। Thanks for watching. आज की इस video से संबंधित किसी का कोई क्वेश्चन है, कोई कमेंट है या आप कोई opinion आप देना चाहते हैं तो Mahesh N D R four at the rate Gmail dot com या Hitayu Ayurveda eighty five at the rate Gmail dot com या मेरे व्हाट्सअप नंबर double nine two double eight double three one two zero पर अवश्य भेजें। धन्यवाद।